तो जैसा कि आप लोगों ने थम्निल में देखा तो आज की इस ट्योड़े में हम करेंगे कंपारिजन बोट की 2x2 वर्जस बोल्ट आडियो लूप यह फोन की बीच में जहां पर कंपारिजनों की काफी साथ डीटेल में वीडियो लंबी हो सकती है आज की इस वीडियो के एंड में मैं आपको यह चीज क्लियर कर दूँगा कि अगर आप सोच रहे हो गेमिंग के लिए कोई किया फोन लेनी की इन दोनों की बीच में तो मैं आपको बता दूँगा कौन सा बेटर होगा इसके अलावे मैं यह भी बता दूँगा कि अगर आप गेमिंग के लिए नहीं सोच रहे हो सिर्फ मोविज के लिए और सौंक्स के लिए सोच रहे हो तो उसके लिए भी दोनों में से कौन सा बेटर होगा यह भी आपको वीडियो के बता दूँगा रूल वही होगा जो हमेशा की तरह हम करते हैं यहां पर हम लेंगे 10 टेस्स टेस्स कौन कॉंस से होगी लिष्ट आपके सामने स्क्रीन में यह वह पर टेस्स जो होगी 10 पॉइंट के और ओवरल जो से यह पर 100 पॉइंट्स होगे तो आप ओफ हंड्रेट जो जितने पॉइंट्स गेंड करेगा वही मेरे तरब से यहां पर बेस्ट होगा तो चलिए तो करते हैं कंपारिजन को सुरूर देखते हैं कि कौन लाता वी नर वैसे आपको क्या लगता है और कमेंट कर सकते हो तो चलिए शुरू करते हैं तो सब करें अपसे पहले ओफ कोर्स दोने यह यह फोन में हमको इंद बॉक्स में यह फोन देखने के लिए मिलती है लूप में भी 244 में मिलना ही है इसके बाद यहां पर आप जुस्तों लूप में मिलता है 4 प्यर आफ यह चोटे रिटी बड़े साइजस में एक क्लिप बाद इन आपको मिलता है 4 pair of year tip, चोटे इन बड़े sizes में, एक clip मिल जाता है आपको shirt में clip करने के लिए, इसके अलावे दूस्तों loop में आपको 1 year की 180 card देखने के लिए मिल जाती है, करने के मिलती है, ना cut log, तो main तो यहाँ पर basically आप देख सकते हैं, एक extra मिल जाता है carry bag, जो कि आपको loop में नहीं मिलता है, obviously इसकी price कम है, loop की इसकी price ज्यादा है, but हम compare कर रहे हैं, तो यहाँ पर ज्यादा चीज़ा हमें देखने के लिए मिलती है, port 242 में, तो हम यहाँ पर points द मिलता है, but यहाँ पर build quality वो काफी सही है, दिखने भी काफी कमाल की लगती है, वहीं पर जोस्तों यहाँ पर loop की बात की जाता है, आपको L shape मिलता है, जो कि यहाँ बोल्ड प्लेटिप मिलता है, लेकिन यहाँ पर build quality जो है, उतनी अची नहीं से 242 की मिलती है, तो of course तो यह यहाँ पर मैं बोलूगा कि L shape जाता बेटर होता है, तो loop को यहाँ पर मैं 10 out of 10 दे रहा हूँ, I shape को मैं 9 out of 10 दे रहा हूँ, बोर 242 को, वैसे दोस्तों यहाँ पर आप कोई ऐसा issue नहीं समझ सकते है, इसको I shape भी है, बद build quality काफी अची है, तो यहाँ पर आपने मंसे 10 out of 10 सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, मैं अपने तरफ से यहाँ पर 9 दे रहा हूँ, क्योंकि यह I shape की मिलती है, यहाँ पर आपको L shape की मिलती है, ठीक है, आगे बढ़ते है, अब हम बात करते हैं, इन दोनों यह earphones के cable quality की, जहाँ पर दोनों यह earphones में आपको same cable quality मिलती है, यानि कि reinforce cable मिलता है, और दोनों ही tangle free है, बाइदर वे दोस्तों कभी-कभी अगर tangle कर जाती है, तो उसका हम tangle होना नहीं बोलेंगे, तो दोनों ही earphone आपको tangle free मिलती है, reinforce cable के साथ में अच्छी quality आपको मिल जाती है, तो यहाँ पर दोनों ही earphone को again 10 out of 10 हम देंगे, आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करें अगर इनके control buttons की, तो यहाँ पर difference है, board की 240 में आपको extra control buttons मिलते हैं, जो की volume up and low करने के लिए मिलते हैं, जो की आपको extra control buttons loop में देखने के लिए नहीं मिलते हैं, वैसे तो यहाँ पर फिरसे में दोरा रहा हूं की price इसकी कम है loop की, लेकिन यह यहाँ पर आपको extra मिलते हैं, और क्योंकि हम compare कर रहे हैं, तो यहाँ पर control buttons में winner तो of course 242 यह रहेगा, तो इसको हम देते हैं 10 out of 10, और यहाँ पर control buttons आपको नहीं मिलते हैं, बाकि सारे controls दोनों में same है, तो इसको हम देते है 9 out of 10, यानि loop को मिलते है 9 out of 10, और अब हम बात कर loop earphones, actually उसे दोनों की my quality काफी सही है, अच्छे सापकी voice को यह लोग recognize करते हैं, अच्छे से catch करते हैं, बट वहीं अगर बात करें background noises की, तो loop जो है, वो background noise as compared to 242 जादा catch करती है, 242 background noise जादा नहीं catch करती है, बहुत कम catch करती है, तो ज्यादा अच्छी quality तो mic की, of course 242 में, ले यहाँ पर हम compare करें, अगें, तो हमको लगता है कि better 242 है, तो हम इसको देंगे 10 out of 10, और mic quality हम एक point कम करने वाले है, 9 out of 10 देंगे loop को, अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं, इन दोनों earphones की after divider की बात की, तो बिलकुल same जैसे कि पहले मिल वात हमको reinforceable, tangle free, वही वाले 242 earphone की मैंने पहले वे review कर आएं कई बारी, जहां पर न मेरे को इसकी air comfort पता नहीं क्यों अच्छी नहीं लग रही थी, बट इस बार मुझे अच्छी लगी है, आपको पताएं कि मेरा earphones मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं आते, तो without earphones ही मुझे comfort आई है, earphones के साथ मुझे अच्छी नहीं लगती है, वैसे आप अपने recording earphones आप यूज कर सकते हो, क्योंकि वो snug fitting देती, वो पहार जली से निकलती नहीं आपके कानों से, मुझे पसंद नहीं तो मैं उसके निकाल के यूज किया है, लेकिन 242 को comfort मेरे को अच्छी आई है, पहली बार पता नहीं कैसे, वहीं पर तो loop की comfort तो obviously अच्छी है ही, तो yes guys, यहाँ पर मैं दोन ही earphones को 10 out of 10 देने वाला हूँ, अब आगे बात करते है look design and build quality की, सबसे पहले बात कर लेगर looks and design की, तो दोनों ही में कोई खास मेरे को difference नहीं लगती है, हाँ 242 is a better looks के साफ में आती है, लेकिन guys ठीक है अप aluminium body मिलती है, तो कहीं पर इसमे aluminium body मिलती है, कहीं इसमें plastic के, तो कहीं इसमें plastic के, ऐसे करके दोनों एक्ज़रे को balance कर लेती है, तो यहाँ पर हम look design and build quality तीनों में ही basically 10 out of 10 parts दोनों को ही देते हैं, और अब हम दोस्तों बात करते हैं इन earphones की audio quality के बारे में, जहाँ पर आगे 2 for 2 में आती है, जहाँ पर loop में उत्ते नहीं आती है, और यह चीज़ आपको ज़्यादा मदद करती है, gaming के लिए, तो 2 for 2 अगर आप दोनों में सोच रहे हो, gaming के purpose के लिए, तो 2 for 2 is more better than loop, लेकिन अगर आप सोच रहे हो, एक सिर्फ music के लिए, और movies दिखने के लिए, तो loop is more better, लेकिन दूस्तों क्योंकि हम movies, games, and songs थीनों के लिए, अगर combine दे ले, तो 2 for 2 यहाँ पर winner रहता है, क्योंकि इसके ज्यादा अच्छी मेरे को लगी है, तीनों में, overall में, overall में यह gaming के लिए उतना अच्छा नहीं रहता है, यह पीशे चला जाता है, और इसलिए दूस्तो में दूस्तों आपको देखने की मिलती है, 10 mm की driver, IPX4 waterization and sweetization आपको मिलता है, इसके अलावे आपको extra control buttons मिल जाते है, जो की volume की controls है, वही पर बात की जाए loop की, यहाँ पर आपको मिलती है 12 mm की driver, IPX5 waterization and sweetization आपको यहाँ पर मिलता है, इसके अलावे यहाँ पर control buttons, normal, जो सभी earphones मिलते हैं, वैसे ही मिलते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक control buttons ही है, basically जो इसमें थोड़ा जादा है, बाकि ज्यादा technical specs reason इसमें आपको लूप में जादा देखने की मिलते हैं, और अब मैं अगर यहाँ पर points तू, तो 242 को जाता है 9 out of 10, और loop earphone को जाता है 10 out of 100, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो best earphone है, इन दोनों की वीट में, मेरे comparison के according, यहाँ पर 242 is the best, the winner, तो यहाँ पर आगे दोस्तों मैं बता देता हूँ कि loop और 242 के सब में अगर सोच रहे हो, तो 242 ही लेना आप, लेकिन वहीं पर दिस्तों मैं एक चिस और यहाँ आ तो फिर ज्यादा पैसे खर्च करके आपको 242 सब में क्यों जाना, लेकिन अगर आप gaming को भी साथ में include करना चाहते हो, gaming, movies, and songs तीनों ही आपको अच्छी चाहिए, तो यहाँ पर आप 242 के साथ में जाना, यह है दोस्तों आज की comparison, I hope कि आपको चीजे समझ आ गई होगी, त तो चले इस तो इसी साथ करते हैं, इस वीडियो को end, अगर आप इन दोने यह फोंस में कोई भी एक purchase करना चाहते हो, तो आपको मैं description में link दे दूँँगा, आप चाहो तो purchase कर सकते हो, चले मिलते हैं इसी साथ अगली वीडियो में